नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंट धर्मा सनमार्ग सनीचरी अमोस्या जो सनीदेव का सबसे प्रिय दिन हुई है और इस दिन अमोस्या होना बहुत बड़ी बात है वैसे तो सनीदेव नयाय प्रीदेव है किसी से धुखा करना, छलकपट करना बिगरे से वो जल्दी हिसाब कर लेते हैं इसलिए इन चीजों में नहीं पढ़ना चाहिए पर क्या आपको पता है सनीचरी अमस्या के दिन लग रहा है सूरिगरह जोतिस सास्त की माने तो इस दिन पवित्र नदी सरोवर में स्नान करना, दान करने का महत बहुत है सनीचरी अमस्या के दिन कई बार जैसे कि आपके बनते वे कारे बिगर जाते हैं अचानक से चोड़ चपेट लगता है, नुकसान होता है समस्याएं बार बार आती है, स्वास्त की मुस्किलें होती है तो उनसे बचने के लिए महा परियोग किये जाते हैं सनी के असुपरभाव को दूर करने के लिए भी इस दिन परियोग किया जाता है आप एक छोटा सा काम कर सकते हैं इस सनीचरी अमस्या के दिन हलांकि आज हम लाल मिर्च के महा प्रयोग आपको बताएंगे लेकिन सनी देव के जब आप सिला या मंदिर के पास पूजा करने जाते हैं एक बात हमेशा याद रखें सनी देव के आंखों में मत देखेंगा और ऐसी मुर्ती का दर्सन बिल्कुल भी ना करें जिनकी निगाहें आपको देखती हो उपर की और देख रही है फिर तो ठीक है तो इन बातों का ध्यान रखना है और सूरी गरहन चुकि रात 12 बच कर 15 मिनट से सुबच 4 बच कर 7 मिनट तक रहेगा तो सूरी गरहन भारत में नहीं दिखेगा इसलिए आपको डड़ने की आवा सकता नहीं लेकिन जो गर्भती मेला हैं वो थोड़ा साथधान रहेंगी इस अमवस्यातिती के दिन बिसेश प्रियोग किये जाते हैं सत्रू बिरोधी से मुक्ती पाने के लिए कर्ज मुक्ती के लिए या फिर आपके जीवन में जो कस्ठ हैं परिसानी हैं पिडाएं हैं उनसे मुक्त होने के लिए कभी कभी सत्रू इतने परिसान करते हैं कि लगता है जैसे अब बशने के कोई रास्ते ही नहीं हैं आप परिसान हैं आखिर कैसे उन तमाम परिसानियों से बाहर निकलें। जीवन की समस्याओं को दूर करने के लिए अक्सर टोने टोटके का भी सहरा लेते हैं। और यह टोटका कभी कारगर सिब्ध हो जाता है। क्योंकि अक्सर देखा गया है बहुत बार आप डर भी जाते हैं पर डर यह मत। क्योंकि टोने टोटके अगर किसी ने कुछ किया है या कोई लोग बहुत ज़्यादा आपको परिसान कर रहे हैं तो उन से बाहर निकलने के रास्ते भी बताए गया है। वैसे तो लाल मिर्च का टोटका लाल मिर्च हर किसी के घर में होता है और आपको लेना है लाल सुखी भी मिर्च तो खाने के साथ कई टोटके भी काम आते हैं लाल मिर्च के घर गियस्ती से जीवन में जुड़ी भी तमाम परेसानियों से भी बाहर निकलने में मदद करता है ये मिर्च और कर्ज से भी चुटकरा दिलाता है तो आज हम आपको लाल मिर्च के पांच प्रियोग बताएंगे जो आपके जीवन की बहुत सारे मुस्किलों से आपको बाहर निकालेंगे तो खाने में जितना ज़्यादा जो टेस्ट उसको बढ़ाता है खाना का लाल मिर्च उतना ही ज़्यादा आपके जीवन की समस्याओं से भी बाहर निकालता है और लाल मिर्च का टोटका सत्रूं को प्रास्ट करने के लिए बहुत कारगर होता है अगर आपको बहुत मेहनत करने के बाद सफलता ना मिले तो लाल मिर्च का ये टोटका आप जरूर करें आपको हमें हर वक्त लगेगा जैसे हाँ सब कुछ अब मेरे साथ अच्छा हो रहा है अगर आपकी जीवन में लगातार समस्या या बाधाय आ रही हो तब एक छोटा सा काम कीजिएगा रात में सोने के पहले सनी वार की रात सोने के पहले एक बरतन में पानी ले ले बरतन कोई भी हो सकता है ग्लास है, कटोरी है, मग है, बाल्टी है कुछ भी ले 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 अब इस पानी में 21 लाल मिर्च के बीज डाल दे यानि एक लाल मिर्च ले लें उसमें से बीज निकालें ट्वेंटीवं दाने उसमें से निकालें और उसको उस पानी में डाल दें और 30 में इस बर्तन को अपने सिराहने यानि बेट के ठीक नीचे जहांपे सर रखते हैं वहाँ पर रख दें सुबह उठने के बाद इस बर्तन को उठाईए जिसमें आपने रखा है बीज डालकर अब इसको अपने उपर से 7 बार उल्टा उतार ले यानि आपको बाएं हाथ में लेना है और अपने सर से 7 बार उल्टा वार लेना और घर से बाहर फेक दें और बीना पीछे मुड़े घर आ जाए आप देखेगा आपके जीवन की जो समस्याएं हैं जो बाधाय हैं वो समात हो जाएगी अब एक और छोटा सा प्रियोग कई बार क्या होता है सत्रू विरोधी बहुत परिसान करते हैं रातों की नींद खो जाती है तब ऐसे में एक छोटा सा काम कीजिएगा सनिवार की साम आपको चाहिए होगा पांच लाल मिर्च और इसके साथ ही थोड़ा सा सरसों के दाने पीली सरसों थोड़ा सा नमक अब अपने दुसमन का नाम लेते वे या फिर अगर आपके उपर किसी ने कुछ टोणा टोटका किया आपके घर परिवार पर किसी ने कुछ किया है तो इसका नाम लेते वे अपने सरसे या बच्चों के सरसे आप घुमा ले कम से कम साथ बार या तीन बार और फिर इसको आप घर से बाहर ले जाकर फेक दें लेकिन आप खुद पिडित हैं अगर आपको लगे कि दुसमन बहुत परिशान कर रहे हैं आपके बैपार अस्थल पर या फिर आपके आप जॉब करते हैं वहां लोग लगे हुए हैं आपके पडोसी परिसान कर रहे हैं आपके घर परिवार के लोग परिसान कर रहे हैं तब पांच लाल मिर्श आप लीजिएगा सुखी वी एकदम साबूर टुटी फुटी भी मत लीजिएगा और दुस्मन का नाम लेते वे अपने सिर्थ से पांच वार घुमाईए उल्टा और घर से बाहर निकले मिट्टी में गड़ा करें और गड़े में उसको डाल कर आप मिट्टी दबा दें तो गड़े में लाल मिर्च दबाने से क्या हो जब दबाईएगा उसके पीछे मुड कर मत देखिएगा और यह टोटका आपके जीवन से सत्रों का नाम नसा मिनचा देगा बहुत सिंपल है लेकिन इसका आपको क्विक रिजल्टी मिलेंगे तो यह प्रियोग आप जरूर करें क्योंकि यह आपके जीवन से सत्रों का नास करता है सत्रों को समप्त करता है लाल मिर्च के बहुत सारे टोटके होते हैं और उन्हीं में से एक और देखें कई बड़ क्या होता है आप कर्जس में फंज आते हैं या पिर आपका पैसा किसीने ले लिया अब नहीं देना ही नहीं चाहता, आप परिसान है, घर में बहुत ही ज्यादा परिसानी बड़ गई है लेकिन गया हुँ पैसा वापस कैसे आई? कैसे आपके ही धन आपको नहीं मिल पाते तब आप मुस्किल में पढ़ जाते हैं तो उन धन को प्राप्त करने के लिए जो आपका है उसको वापस लेने के लिए आप रोज जो जल देते हैं भगवान सुरी को जल देते समय आप जल में एकईस दाने लाल मिर्च के या फिर एक चुटकी उठा ले अब चुटकी में जितना भी आजाए उसको गिनिये का मत और उसको जल में डाल कर भगवान सुरी को अरपीत करें लगातार 21 दिन तक अरपीत कर सकते हैं अगर 21 दिन तक ना कर पाएं अरपीत तो आप आपके बदले में भी कोई कर सकता है कोई दिकत नहीं है तो यह प्रयोग जब कीजिएगा तो भगवान सुरी से आप अपनी समस्या कहिएगा और उनसे पराथना कीजिएगा कि जीवन में जो मुस्किले हैं जो धन की समस्या है उनसे आपको मुक्ति दिलाए आपको धन की मुश्किले अब और प्रिसान ना करें तो जो बिजनस अच्छा ना चले ब्यपार में एकदम घाटा हो रहा हो तब मिट्टी का तीन दिया ले लें एक दिपक में पीली सर्सों रखें दूसरे में काला तिल रखें साबुत नमक रखें और साबुत धनिया रखें और हर दिपक में एक एक लाल मिर्श डाल दें यानि तीनों दीपक में आपको थोरा थोरा सब कुछ ले लेना है और इसमें एक एक लाल मिश डाल दें अब इन तीनों ही दीपक को अगर दीपक नहीं है मिट्टी का दीपक मिलना वैसे आसान है आपको मिल जाएगा तो आप अपने इसे हाथ से भी घर्ट में बना सकते हैं और अपने बैपार वाली जगह में रख दें, यूँ ही पड़े रहने दें, आप देखिएगा आपके काम के बैपार की जो बाधाएं हैं, जो मुस्किलें हैं वो समाप्त हो जाएगी और आपका बैपार चलने लगेगा, बहुत सिंपल है, और साथ ही काम की बाधाओं को जंदी है, वो समाप्त हो जाती है और चलने लगती है, तो समस्याओं से मुक्ती पाने के लिए लाल मिर्च और लाल मिर्च के बीज बहुत ही ज़्यादा अचूक फल देते हैं, और आपको इसके रिजल्ट भी बहुत जल्दी मिलते हैं, तो यह वाला प्रियोग आप कर सक जाते हैं, नजर लग जाता है, तब लाल मिर्च लीजिए तीन अब जो बच्चे पीडित हैं, उनके उपर से तीन वार वार कर जलती भी चूले में डाल दें, या पिर आप कहीं पर जलाने की वेवस्ता करें, वहां पर जला दें, तो ऐसा करने से बच्चे नजर दोस्त से बचे रहेंगे और वह जल्दी छीख हो जाएंगे, कई बार क्या होता है, आपके घर में लोग बीमार होते हैं, एक के बाद एक लोग बीमार हो जाते हैं, बीमारी पीछा ही नहीं छोड़ती, तब एक छोटा सा परियोग कीजिएगा, और एक बार भी ये परियोग कर लें तो आपके घर की समस्त परिसानिया समाप्त हो जाती है, आपको चाहिए होगा साथ लाल मिर्च, थोड़े से काले तिल, साथ जाइफल, छोटा सा फिटकरी का, छोटे छोटे साथ तुकरे, अब सब कुछ एक लाल कपड़े में बंढ लें, अब इसकी पोटली बना लें, औ अगले दिन सुबह घर से बाहर निकलते वे भगवान का ध्यान कर प्रातना करें, है प्रभू हमारे कस्टों को दूर करें, सुख सम्रिद्धी दें और पोटली को किसी पीपल के पेड़ की जर में दबा दीजिए, पीछे मुड़के मत देखिएगा, आपकी परिसानिया आ आपको और कुछ करने की आवसकता ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये प्रियोग एक बार में ही फ्ल देने लगता है, और एक बार में ही आपको रिजल्ट भी इसके मिलने लगेंगे, तो लाल मिर्च के प्रियोग आपके जीवन की समस्त समस्याओं से बाहर निकालता है, आप लाल मिच ले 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 एक नीमबू ले ले और इसको काले धागे के साहरे गूत ले अपने पैपारस्थल पर या घर के दरवाजे के बाहर टांग दे हर सफता चेंज करना है हर सनिवार को इससे भी आपके जीवन में कोई परिसानी नहीं आती तमाम तरह के आप है वह दूर ही रहती है और बाहर से वह संतुष्ठों के हड़ जाती है अगर कर्ज में फसे हैं कि बहुत ज्यादा या फिर कोई आपका पैसा लेकर बैठ गया है दे नहीं रहा तब धन की मुस्किलों से बाहर निकलने के लिए आप भगवान सुरी को एक लोटा जल में एक चुटकी लाल मिर्च के बीज या फिर 11 बीज लेकर आप उसको डाल कर लगातार सुरू करिए आप रविवार के दिन से सुरू कीजेगा और लगातार 21 या सताहिस दन तक दे लिए आप चाहे तो लबे समय तर दे सकते हैं और उनसे प्रांता करें धन प्राप्त करने के लि दे सकते हैं